Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। मिसलेनियस Current Affairs के रिवीजन में ये हमारा छठा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम फरवरी महीने के मिसलेनियस Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके Current Affairs और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 Current Affairs के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot only I S dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot only I S dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate only I S dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
Centre for excellence for affordable and clean energy के बारे में है। देखिए, जब भी हम बात करते हैं क्लीन एनर्जी की तो वहां पर एक मामला उसके महंगे होने का आता है। क्लीन एनर्जी महंगी होती है, इसीलिए जब भी क्लीन एनर्जी की बात की जाती है तो एक वर्ड अफोर्डेबल जरूर जोड़ दिया जाता है। तो यहां पर हम एक global centre of excellence establish करेंगे आईआईटी धारवाड़ में, जहां पर क्लीन एनर्जी को लेकर अफोर्डेबिलिटी की भी बात की जाएगी। सेंट्रल गवर्नमेंट इसे स्टैब्लिश कर रहा है। उद्देश्य ये है कि हम फिजिकल इंफ्रा इंक्यूबेट टेक्नोलॉजीज लगाएं। इंक्यूबेट का मतलब होता है असिस्टिंग टेक्नोलॉजीज, जो ऐसे एवेन्यूज आइडेंटिफाई करें जिसके माध्यम से क्लीन एनर्जी सॉल्यूशंस हम ले पाएं, वो भी अफोर्डेबल कॉस्ट में, जिससे रूरल कम्युनिटी के लोगों को लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज मिले। जो पार्टनर्स हैं वो office of principal scientific adviser government of India के तहत, अ, पार्टनर फॉर दिस, मतलब ये पार्टनर हैं इसके। इसके अलावा Honeywell home town solution India limited foundation, ये भी इसके पार्टनर हैं। सेल्को फाउंडेशन और आईआईटी धारवाड़ भी इसका एक पार्टनरशिप वाला हिस्सा है इनका।
जो H H S I F है, ये जो इनकी सी एस आर का जो पैसा है उसका इस्तेमाल करेंगे इस पूरे वेंचर में, इनिशिएटिव में। हमारा next article scheme of assistance to national sports federation के बारे में है। यूनियन गवर्नमेंट ने अभी इस स्कीम के कंटिन्यूएशन को बढ़ा दिया है 2021-22 से 25-26 तक। मैं आपको बता दूं कि नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन को जो पैसा मिलता है वो इसी स्कीम के माध्यम से मिलता है। हाल फिलहाल में हमारे खिला-, जो खिलाड़ी हैं, स्पोर्ट्स पर्सन हैं, वो हर फील्ड में बहुत अच्छा कर रहे हैं। इससे सरकार इंसेंटिवाइज्ड है और वो फंड एलोकेशन को बढ़ाना चाहती है, ना कि रोकना चाहे। तो फ्लैगशिप सेंट्रल सेक्टर स्कीम है और जो भी नेशनल टीम्स दूसरे दिग-, देशों में या कहीं भी जाकर गेम्स में पार्टिसिपेट करते हैं कंपटीशन में, उसके लिए पैसा यहीं से मिलता है। जैसे कि Olympic games, para Olympics, Asian games, para Asian games, Commonwealth games, सभी में जो खिलाड़ी जाते हैं उसकी फंडिंग इसी स्कीम से आती है। हमारा next article river cities alliance के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने लोकसभा को इस अलायंस के बारे में इन्फॉर्म किया। रिवर सिटीज अलायंस मतलब नदियों के किनारे बसे शहरों का अलायंस। कई सारे इसमें शहर आएंगे और बेसिकली शहरों की बात की जा रही है, मतलब जो भी ऐसी नदियां हैं जो अर्बन एरिया से होकर गुजरती हैं तो उनके आसपास जो शहर बसे हैं वो आपस में एक अलायंस कर रहे हैं। रिवर सिटीज अलायंस जो है उसे लॉन्च किया गया था इस ऑब्जेक्टिव के साथ ताकि हम एक प्लेटफॉर्म बना सकें जहां पर वो सभी शहर इकट्ठा हों जिनके पास नदियां हैं या जो नदियों के किनारे बसे हुए हैं, वो प्लान डिस्कस करें कि रिवर्स को कैसे प्रिजर्व किया जाए या इनकी वाटर क्वालिटी को कैसे बढ़िया रखा जाए। इनिशियली इसमें 30 सिटीज शामिल हुई थी जिनमें देहरादून, ऋषिकेश, हरिद्वार, श्रीनगर, वाराणसी, कानपुर और प्रयागराज शामिल हैं। हालांकि अभी ये सभी सिटीज के लिए ओपन है। कोई भी सिटी जिस जो कि नदी के किनारे बसी हुई है वो किसी भी समय इस अलायंस का हिस्सा खुद को बना सकती है। स्टेट गवर्नमेंट एक्शन प्लान्स को इंप्लीमेंट करते हैं ताकि वाटर को रिस्टोर किया जा सके अंडर दिस अलायंस। जो इम्प्लीमेंटेशन है इस पूरे प्रोग्राम का या जो मॉनिटरिंग है उसे स्टेट लेवल पे चीफ सेक्रेटरी करते हैं और सेंट्रल लेवल पे सेंट्रल मॉनिटरिंग कमेटी के द्वारा ये काम किया जाता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल विंटर ओलंपिक्स के बारे में है। अभी हाल ही में विंटर ओलंपिक्स को इंडिया ने ऑफिशियली डिप्लोमेटिक तरीके से बाइकआउट कर दिया है। कई सारे देश इसे काफी लंबे समय से बाइकआउट करने को लेकर अनाउंस कर चुके हैं कि चाइना उइगर मुस्लिम्स का प्रोसिक्यूशन करता है। इस आधार पर कई सारे देश बाइकआउट कर रहे थे। हालांकि इंडिया ने इस पर कुछ भी नहीं कहा था, लेकिन अभी कुछ ऐसा हुआ कि इंडिया ने भी इसे बाइकआउट करने की घोषणा कर दी। हुआ ये कि 2020 में जो इंडिया और चाइना के बीच में क्लैशेस हुए थे, उस क्लैश में जो एक मिलिट्री कमांडर इन्वॉल्व था उसे चाइना ने ओलंपिक टॉर्च बेरर बना दिया, जो भी ओपनिंग सेरेमनी थी उसमें, जबकि ये गलवान इंसिडेंट में इन्वॉल्व था चाइना की तरफ से। इस बात पर इंडिया ने अपनी नाराजगी जताई और विंटर ओलंपिक्स को डिप्लोमेटिकली बाइकआउट करने की घोषणा कर दी। जो विंटर ओलंपिक्स हैं ये प्रीमियर कंपटीशन है स्पोर्ट्स के, जो आइस या स्नो से रिलेटेड होते हैं। हर 4 साल में एक बार इन्हें ऑर्गेनाइज किया जाता है। Ice skating, ice hockey, skiing, figure skating जैसे कई सारे गेम्स इसका हिस्सा होते हैं।
फर्स्ट विंटर ओलंपिक्स 1924 में हुआ था फ्रांस के चैमोनिक्स में। 1908 या उसके पहले आसपास तक ये समर, ये जो विंटर वाले गेम होते थे ना, ये भी समर का हिस्सा होते थे। 1924 में पहली बार एक विंटर स्पोर्ट के लिए अलग से पूरा स्पोर्ट ऑर्गेनाइज किया गया। तब इसका नाम विंटर ओलंपिक्स नहीं था, तब इसका नाम महज इंटरनेशनल विंटर स्पोर्ट्स वीक था। ये 1924 में चैमोनिक्स फ्रांस में हुआ था। फ्रांस ने उस साल के ओलंपिक्स को होस्ट किया था। उसके दो साल बाद यानी कि 1926 में ऑफिशियली 1924 में हुए इस जो भी ये गेम्स थे इन्हें विंटर ओलंपिक का दर्जा दे दिया गया। और इस बार का जो है वो 4 फरवरी से 20 फरवरी के बीच में चाइना में हो रहा है। India 1964 से ही विंटर ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट करता रहा है, यद्यपि इस बार India ने डिप्लोमेटिकली इसे बाइकआउट करने के लिए कह दिया। हमारा next article self disinfecting antiviral mask के बारे में है। हम सभी मास्क यूज करते हैं और हमें यह भी बताया जाता है कि इससे हम कोविड नाइनटीन या फिर कोरोना वायरस से बच सकते हैं। लेकिन मास्क यूज करते वक्त क्या आपने कभी इस बात का ध्यान रखा कि सपोज करिए कि कोई व्यक्ति आपके सामने खांसता या छींकता है, जिसके वाटर पार्टिकल्स आपकी नाक या मुंह में ना जाएं, उससे बचने के लिए हमने मास्क लगा रखा होता है। दैट्स ग्रेट, बहुत अच्छा आइडिया है। लेकिन वो वाटर पार्टिकल्स आपके मास्क पे आ चुके हैं। अब हम क्या करते हैं? सही तरीके से जो सही होना ये चाहिए कि आप उस मास्क को बहुत ही सेफली डिस्पोज कर दें, लेकिन हम अक्सर ऐसा करते नहीं हैं। ज्यादातर लोग सिंगल यूज मास्क को भी कई दफा इस्तेमाल करते हैं और जो लोग कई दफा इस्तेमाल नहीं भी करते वो बहुत ही लापरवाही के साथ उस मास्क को उतार के या तो कहीं फेंक देते हैं या कहीं रख देते हैं। मतलब उस पर जो वायरस के पार्टिकल्स इकट्ठा हुए थे वो अब आपके हाथों में हैं और किसी न किसी तरीके से आप तक पहुंच ही जाने वाले हैं। तो मास्क आपको कैसे बचा रहा है ये पता नहीं। दूसरा मास्क के साथ चैलेंज ये है कि मास्क का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हो रहा है और ये आसानी से डिकम्पोज तो होने वाले नहीं, तो ये भी काइंड ऑफ गार्बेज क्रिएट कर रहे हैं। इन दोनों ही प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए अभी हाल ही में इंडियन साइंटिस्ट ने एक बहुत ही अलग प्रकार का मास्क तैयार किया है, जिसे आप सेल्फ डिसइंफेक्टिंग एंटीवायरल मास्क कह सकते हैं। इसकी पहली खूबी तो ये है कि ये खुद को डिसइंफेक्ट कर सकता है, मतलब कि अगर वायरस के पार्टिकल्स, वायरस जो है वो वाटर पार्टिकल्स के साथ इस पे इकट्ठा हो भी गया तो थोड़ी समय में, थोड़े टाइम में ये मास्क ही उसे मार देगा। और दूसरा कि ये बायोडिग्रेडेबल है, मतलब कि ये कचरा नहीं फैलाएगा, आसानी से डिकम्पोज हो जाएगा। इंडियन साइंटिस्ट ने इस स्पेसिफिक मास्क को नैनो मिशन प्रोजेक्ट के तहत डेवलप किया है, जो कि department of science and tech का प्रोजेक्ट है। मास्क को कॉपर बेस्ड नैनो पार्टिकल से कोट किया गया है, जो कि वायरस को मारने में काफी की रोल प्ले करते हैं। जो कॉपर बेस्ड नैनो पार्टिकल्स हैं उन्हें डेवलप किया गया है फ्लेम स्प्रे पैरालिसिस टेक्निक का इस्तेमाल करके, जो पायरोलाइटिक डिकम्पोजिशन का मैकेनिज्म होता है उसमें बेसिकली किसी भी मटेरियल को थर्मल यानी कि टेम्परेचर के माध्यम से डिकम्पोज करने की कोशिश की जाती है। तो एफएसपी जो प्रोसेस है इसमें इस प्रोसेस का इस्तेमाल करके नैनो पाउडर तैयार किया जाता है और उसी के बेसिस पर इस मास्क को डेवलप किया गया। जो मास्क है वो हाई परफॉर्मेंस दिखाता है कोविड नाइनटीन वायरस के अगेंस्ट में। हाईली बायोडिग्रेडेबल है, आसानी से नष्ट हो जाता है। हाईली ब्रीदेबल है, इसे लगाने के बाद आप आसानी से सांस ले सकते हैं और आप इसे धो भी सकते हैं, मतलब सिंगल यूज नहीं है। स्ट्रॉन्ग एंटीवायरल प्रॉपर्टीज हैं, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हैं, मल्टी लेयर क्लोथ मास्क है, मतलब आपको सेफ रखेगा और बायोडिग्रेडेबल है। हमारा next article fintech open summit के बारे में है। Minister for communication electronics and IT ने इनॉग्रेट किया फिनटेक ओपन समिट। फिनटेक दो वर्ड से मिलकर बना है, फिन मतलब फाइनेंशियल, टेक मतलब टेक्नोलॉजी, मतलब फाइनेंस के सेक्टर में जो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है उसे कहा जाता है फिनटेक। Niti Aayog ने कोलैबोरेट किया फोन पे, एडब्ल्यूएस और ईवाई के साथ इस हैकाथन के लिए। ठीक है, इस ओपन समिट के लेवल से हैकाथन नहीं है ये। इसमें regulators, fintech professionals, industry leaders, startup community and developers सभी लोग इकट्ठा होंगे और अपने आइडियाज को एक्सचेंज करेंगे। तीन ऑब्जेक्टिव्स रहे इस पूरी समिट के। हम ओपन इकोसिस्टम को एनकरेज करेंगे फिनटेक इंडस्ट्री के लिए, इनोवेशन और ग्रोथ को फोस्टर करेंगे, फाइनेंशियल इंक्लूजन को और ज्यादा इंश्योर करेंगे और जो नए मॉडल्स हैं अकाउंट एग्रीगेटर्स के या फिर फिनटेक इनोवेशन को बढ़ावा देने की कोशिश करेंगे। हमारा next article unitary digital identity framework के बारे में है। India ने श्रीलंका को unitary digital identity framework implement करने के लिए ग्रांट दिया है, जो कि बिल्कुल आधार कार्ड जैसा है। India का जो अपना आधार है बिल्कुल वैसा ही आइडेंटिटी सिस्टम स्टार्ट किया जाएगा श्रीलंका में। इसके लिए कुछ मैकेनिज्म प्रपोज्ड हैं, जैसे कि उन्हें एक पर्सनल आइडेंटिटी वेरिफिकेशन डिवाइस दी जाएगी जो बायोमेट्रिक डेटा पे बेस्ड होगी। एक डिजिटल टूल दिया जाएगा जिसके माध्यम से किसी भी इंडिविजुअल को साइबर स्पेस में आइडेंटिफाई किया जा सकेगा और ये दोनों मिलकर किसी इंडिविजुअल की आइडेंटिटी को आइडेंटिफिकेशन में लेकर आ पाएंगे डिजिटल और फिजिकल एनवायरनमेंट में। जैसे आधार कार्ड का इस्तेमाल होता है वैसे ही होगा। श्रीलंका इसके लिए सब देखिए, मतलब ऐसा क्यों किया India ने, श्रीलंका को असिस्टेंस क्यों दिया? Because India और श्रीलंका के काफी क्लोज रिलेशंस रहे हैं इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से भी। इकोनॉमिक असिस्टेंस India श्रीलंका को देता रहता है, लगभग 1.4 बिलियन डॉलर का यह असिस्टेंस दिया गया है। India जो श्रीलंका डॉलर क्रंच फेस कर रहा है, डॉलर की कमी है उनके पास, उसमें मदद कर रहा है उनकी। इंपोर्ट फूड, मेडिसिन और फ्यूल का जो कि वहां पे काफी शॉर्टेज में है, उसके लिए भी भारत उनकी मदद करता रहा है। हमारा next article reimagining museums in India के बारे में है। Ministry of culture, government of India ने ऑर्गेनाइज किया इस प्रकार का पहला दो दिन का ग्लोबल समिट।
री इमेजिंग या री इमेजिनिंग म्यूजियम्स इन India 15-16 फरवरी 2022 को होने वाला है। आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत इसे किया जा रहा है, जिसके माध्यम से हम म्यूजियम्स को लेकर इनिशिएटिव्स लेंगे। जो ग्लोबल समिट है इसमें दुनिया भर के दिग्गज डोमेन एक्सपर्ट्स और प्रैक्टिशनर्स को इन्वाइट किया गया है कि आप आइए और बताइए कि कैसे म्यूजियम्स को अच्छे से डेवलप किया जाए। ब्लूमबर्ग जो कि एक अमेरिकन एंटिटी है वो भी इसमें इन्वॉल्व रही। इसके माध्यम से हम ब्लूप्रिंट तैयार करेंगे नए म्यूजियम्स को डेवलप करने को लेकर, उनका रिन्यूअल कैसे किया जाए और कैसे एग्जिस्टिंग म्यूजियम्स को और बेहतर बनाया जाए। चार ब्रॉड थीम्स होंगी, आर्किटेक्चर एंड। हमारा next article central media accreditation guidelines 2022 के बारे में है। अभी हाल ही में सरकार ने इन गाइडलाइंस को जारी किया है। ये गाइडलाइंस होती क्या है? प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी ये मान्यता देता है। एक्रेडिटेशन का मतलब होता है मान्यता। जर्नलिस्ट को दिया जाता है। जर्नलिस्ट को मान्यता या एक्रेडिटेशन इस आधार पर दिया जाता है कि अब गवर्नमेंट ऑफिसेस को या ऑफिशियल फंक्शंस को उसमें शामिल हो सकते हैं, रिपोर्टिंग वगैरह कर सकते हैं। कोई भी कहीं भी तो नहीं घुस सकता ना गवर्नमेंट ऑफिसेस में, पार्लियामेंट में। तो काइंड ऑफ मीडिया पास है यू कैन सी, जिसके तहत वो गवर्नमेंट ऑफिसेस में जा सकते हैं और पार्लियामेंट में भी जा सकते हैं। इसके बिना ऐसी जगहों पर एंट्री पॉसिबल नहीं होती, ठीक है। अब ये पासेस सबको ऐसे ही नहीं मिल जाते, कुछ क्राइटेरिया होता है, कुछ बातें। अगर किसी मान लीजिए व्यक्ति को, किसी जर्नलिस्ट को ये मान्यता दी गई है, ये पास दिया गया है और उसने कुछ गड़बड़ियां की तो ये पास सस्पेंड किया जा सकता है। जैसे कि वो देश की सिक्योरिटी, सॉवरेंटी या इंटीग्रिटी के साथ कुछ गड़बड़ी कर रहा है, किसी ऐसे देश के खिलाफ रिपोर्टिंग कर रहा है जिसके साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशंस हैं, पब्लिक ऑर्डर को बेकार कर रहा है, या फिर उसने कोई ऐसा ऑफेंस किया है जो कॉग्निजेबल है, यानी कि उसे बिना अरेंट, बिना वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है। फर्दर उसने डिसेंसी या मोरालिटी को ब्रीच किया हो, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिफेमेशन या ऑफेंस को इंसाइट किया हो, तो उसकी जो मान्यता है वो समाप्त कर दी जाएगी। फर्दर किसी भी जर्नलिस्ट को ये मान्यता दी गई है, ये एक्रेडिटेशन दिया गया है, इसे वो कहीं बता नहीं सकता, ना तो पब्लिक और ना ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, ना अपने विजिटिंग कार्ड पे लिख सकता है, ना लेटर हेड पे लिख सकता है, और ना ही किसी पब्लिश्ड वर्क पे ये बता सकता है कि भाई मुझे मा, मैं मान्यता प्राप्त हूँ पीआईबी की ओर से, मैं कहीं भी गवर्नमेंट ऑफिस में जा सकता हूँ। ये बताना नहीं, आप बता नहीं सकते, बस आपके पास है, आप उसका इस्तेमाल करिए। जो एक्रेडिटेशन है वो केवल उन्हीं जर्नलिस्ट के लिए अवेलेबल होता है जो दिल्ली एनसीआर रीजन में ही रहते हैं, और उनकी भी कई सारी कैटेगरीज होती हैं। कुछ क्राइटेरिया होता है, जैसे जर्नलिस्ट के पास प्रोफेशनल एक्सपीरियंस कम से कम पाँच साल का होना चाहिए या पंद्रह साल का फ्रीलांसर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कोई वेटरन जर्नलिस्ट हैं या तीस साल का एक्सपीरियंस है, सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज जो है कंप्लीट हो गई है, वो भी एलिजिबल है। अगर मान लीजिए कोई न्यूज़पेपर ऐसा एक्रेडिटेशन लेना चाहता है तो उसका डेली सर्कुलेशन कम से कम दस हज़ार का होना चाहिए न्यूज़पेपर का, और उसके पास कम से कम न्यूज़ एजेंसी के पास हंड्रेड सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। ये रूल्स सिमिलरली न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन जो फॉरेन लेवल के हैं या फॉरेन जर्नलिस्ट पर भी एप्लीकेबल होते हैं।
जो डिजिटल न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी एलिजिबल हैं, लेकिन उनके पास हर महीने 10 लाख यूनिक विजिटर्स होने चाहिए, मतलब नए विजिटर्स जो एक बार आ गए पुराने वो ठीक है। कोई भी no accreditation will be granted, मतलब जो फ्रीलांस जर्नलिस्ट हैं उन्हें मान्यता नहीं दी जाएगी अगर वो फॉरेन न्यूज़ मीडिया ऑर्गेनाइजेशन से किसी प्रकार का कोई संबंध रखते हैं तो। अभी जो गाइडलाइन जारी की गई हैं उनके तहत एक कमेटी को बनाया जाएगा, नाम दिया जाएगा सेंट्रल मीडिया एक्रेडिटेशन कमेटी, यानी कि CMAC। इसे चेयर किया जाएगा प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल के द्वारा, जो कि PIB के हैं उन्हीं के द्वारा। 25 मेंबर्स नॉमिनेट किए जाएंगे सरकार की ओर से जो बाकी फंक्शंस परफॉर्म करेंगे। 2 साल का इनका काम होगा और इन्हें एक क्वार्टर में यानी कि 3 महीने में कम से कम एक बार मीटिंग करनी होगी या फिर और फ्रिक्वेंटली मिलना होगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ट्यूनिक यूनिफॉर्म के बारे में है। महाराष्ट्र के डीजीपी संजय पांडे जी ने अभी एक सर्कुलर जारी करके कहा कि अब जो सर्टेन रैंक के ऑफिसर्स हैं उन्हें ट्यूनिक यूनिफॉर्म नहीं पहनना होगा। ट्यूनिक यूनिफॉर्म में बेसिकली यूनिफॉर्म के ऊपर उन्हें एक कोट जैसा, ओवर कोट जैसा पहनना होता था, जिसमें एक बेल्ट होती थी जो कंधे से होकर आती थी और यहाँ पे बेल्ट होती थी, एक तलवार भी लेनी होती थी। मतलब काफ़ी यूं कह लीजिए कि ब्रिटिश एरा का ये पूरा यूनिफॉर्म सिस्टम था। कोल्ड क्लाइमेट के लिए ठीक है, वहाँ पर सर्दी होती है तो ज़्यादा कपड़े पहने जा सकते हैं, लेकिन इंडिया का क्लाइमेट ऐसा नहीं है। यहाँ पे गर्मी होती है, ह्यूमिडिटी होती है, इतने भारी कपड़े काफ़ी मुश्किल क्रिएट करते हैं। महाराष्ट्र ने कई बार, 2-3 बार साल में ऐसा बोला कि नहीं इसको पहनने की ज़रूरत नहीं है। अभी उन्होंने फाइनली ये ख़त्म ही कर दिया। उन्होंने इसके लिए ये कहा कि देखिए कई बार कंप्लेंट्स मिल रही थी, एक तो ये बहुत महंगे होते हैं और फर्दर इन्हें पहनना भी मुश्किल होता है, इसीलिए फाइनली इसे बंद कर दिया गया और अब इसको पहनने की आवश्यकता नहीं होगी। जो पुलिस सब इंस्पेक्टर यानी कि PSI हैं या डिप्यूटी सुपरिंटेंडेंट हैं या SP रैंक या उसके ऊपर के जो भी ऑफिसर्स हैं उन्हें इसे पहनने की आवश्यकता नहीं होगी। ये अनकंफर्टेबल था हॉट क्लाइमेट के हिसाब से। सूट, शर्ट, पैंट, टाई और कोट ये एक्सपेंसिव भी हो जाता था और पहनने में भी मुश्किल होती थी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मॉडिफाइड एलिफेंट के बारे में है। ये कोई हाथी की प्रजाति नहीं है, ये इंडिया की एक हैकिंग ग्रुप है, इंडिया का एक हैकिंग ग्रुप है मॉडिफाइड एलिफेंट। मॉडिफाइड एलिफेंट के बारे में अमेरिका की एक साइबर सिक्योरिटी फर्म जिसका नाम सेंटिनल वन है, उसने एक रिपोर्ट रिलीज करी। ये रिपोर्ट काफी कंट्रोवर्शियल है, जिसमें ऐसा कहा गया कि ये हैकिंग ग्रुप कुछ इस तरीके से काम करता है कि वो Indian journalist, human right activist, human right defenders, academics और लॉयर्स को फंसा देता है। कई बार ऐसा देखा गया कि जो लोग गवर्नमेंट के अगेंस्ट किसी भी एक्शन में इन्वॉल्व हैं उन्हें ये ग्रुप किसी प्रकार से फंसा देगा। लाइक कोई जर्नलिस्ट है, कोई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है जो लगातार गवर्नमेंट के खिलाफ बात कर रहा है, तो उनके डिवाइस में ये कोई एक ऐसा डॉक्यूमेंट डाल देंगे जिससे ये पता चल जाए कि वो देश विरोधी गतिविधियों में इन्वॉल्व है। उसके बाद सरकार उस व्यक्ति को पकड़ के उठा के जेल में डाल देगी। जैसे एक मामला आया था हमारे प्राइम मिनिस्टर के ऊपर अटैक होने का, उसमें व्यक्ति के पास ऐसे डॉक्यूमेंट्स पाए गए जो इस बात को प्रूव करते थे, बाद में पता चला कि वो डॉक्यूमेंट सही नहीं थे। ऐसा कई और बार देखा जाता है। सपोज करिए एक पर्सन ए है, वो गवर्नमेंट को बहुत ओवर क्रिटिसाइज करते हैं, तो उनके डिवाइस में, उनके लैपटॉप में, मोबाइल में एक डॉक्यूमेंट डाल दिया जाएगा जिसमें ऐसा होगा कि वो कोई षड्यंत्र कर रहे हैं। अब उसको डालने का बहुत ही सिंपल सा मतलब होता है कि आपके पास एक मेल आएगा जो किसी क्रेडिबल सोर्स से आए, लाइक अमेजॉन से आपके पास कोई मेल आ गया, आपने उसे खोला कि कोई ऑफर है क्या, और आपकी डिवाइस में मालवेयर आ गया, उससे एक डॉक्यूमेंट आ गया आपके डिवाइस में, फिर सरकार की तरफ से आपके ऊपर आरोप लगाया गया और उस डिवाइस को एक्सेस करके उस डॉक्यूमेंट को क्रॉस चेक करके आपको जेल के अंदर डाल दिया गया। तो ये जो सेंटिनल वन है, उन्होंने यही आरोप लगाया है कि जो हैकिंग ग्रुप है मॉडिफाइड एलिफेंट, ये ऐसे लोगों के खिलाफ मैलिशियस एविडेंसेस क्रिएट करके उन्हें फंसा देता है और उन्हें टारगेट करता है। कहते हैं भीमा कोरेगांव केस जो 2018 का था, उसमें जिन एक्टिविस्ट को अरेस्ट किया गया था उनके खिलाफ भी एविडेंसेस को मॉडिफाई कर दिया गया था इस हैकिंग ग्रुप के द्वारा, और बाद में उन्हें उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। तो ये काफी सीरियस केस है एविडेंस टेम्परिंग का जो देखा जा रहा है। तो मतलब समझिए कि खेल कहां तक चलता है। जो रिपोर्ट है मॉडिफाइड एलिफेंट ऑपरेटर्स के बारे में वो यही है कि वो स्फीयर फिशिंग ईमेल्स के माध्यम से, वही ईमेल जो किसी क्रेडिबल सोर्स से आ रहा है, वो डिवाइस में इंप्लांट करके कोई डॉक्यूमेंट या कोई भी ऐसा एविडेंस डाल देंगे जो आपको फंसाने के लिए काफी हो। ईमेल्स को सेंड करके उन्हें टारगेट करना और डिफरेंट काइंड ऑफ मालवेयर्स का इस्तेमाल करना, ये, ये पूरा जो ग्रुप है हैकिंग ग्रुप वो करता रहा है। तो इस, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डॉक्सिंग के बारे में है। मेटा, जो फेसबुक का भी नाम बदला गया है, उनका एक ओवरसाइट बोर्ड है। उन्होंने फेसबुक और इंस्टाग्राम को कहा है कि आप स्ट्रिक्ट डॉक्सिंग रूल्स बनाइए जिसके माध्यम से किसी की भी पर्सनल इंफॉर्मेशन को स्प्रेड होने से रोका जा सके, और अगर कोई ऐसा करता है तो उसका अकाउंट भी आप सस्पेंड करिए टेम्परली। तो डॉक्सिंग क्या होती है? डॉक्सिंग का बहुत ही सिंपल सा मतलब यह है कि कोई आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को अवेल कर ले, जिसमें आपका ओरिजिनल अकाउंट नंबर हो सकता है, मतलब ये, अ, फाइनेंशियल अकाउंट नंबर हो सकता है, आपका फोन नंबर हो सकता है, एड्रेस हो सकता है, और उसे पब्लिक कर दे। अब उसका इस्तेमाल आपके खिलाफ हो सकता है, आपको हैरेस करने के लिए उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो डॉक्सिंग एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें कोई व्यक्ति आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को सोशल अकाउंट पे पब्लिक कर देता है, जिसका इस्तेमाल आपके खिलाफ हो सकता है। तो ये प्लेटफॉर्म्स उसे रोकने का प्रयास करते हैं। इसमें किसी भी अन्य व्यक्ति की पर्सनल इंफॉर्मेशन को पब्लिश या एनालाइज कर दिया जाता है इंटरनेट पे, और फिर उस व्यक्ति को हैरास या साइबर अटैक में शामिल किया जा सकता है, हैरासमेंट में। तो डॉक्सिंग का इस्तेमाल किसी व्यक्ति को शर्मिंदा करने के लिए, पनिश करने के लिए किया जाता है, जो हो सकता है खुद को एनोनिमस रखना चाहता हो। इससे व्यक्ति को इमोशनल स्ट्रेस हो सकता है, उसकी जॉब जा सकती है, और उसको फिजिकल हार्म या डेथ भी हो सकती है। अगर उसकी कोई ऐसी आइडियोलॉजी है जो लोगों को पसंद नहीं आ रही, वो पब्लिक हो गई, तो लोगों से नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल फेंसीडाइल के बारे में है। फेंसीडाइल ये एक दवा है। देखिए, कैटल स्मगलिंग अक्सर होती रहती है भारत और बांग्लादेश के बीच में, और भी कई तरीके के ड्रग्स, नारकोटिक्स को स्मगल किया जाता है, लेकिन वर्तमान में न्यूज में आया है फेंसीडाइल। ये एक कोडीन बेस्ड कफ सिरप है, एक दवा है जो पहले इस्तेमाल की जाती थी, लेकिन उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने इसे बैन कर दिया क्योंकि ये एक एडिक्टिव सब्सटेंस कंटेन करती है। इंडिया बांग्लादेश के बॉर्डर पे अभी इनकी बहुत सारी शीशियों को कैप्चर किया गया है जिनकी कीमत 4 करोड़ के आसपास है। इन्हें इंडिया से स्मगल किया जा रहा था बांग्लादेश में। पहले ये वाराणसी से दिल्ली गया, उसके बाद मतलब इनका सोर्स वाराणसी बताया जा रहा है, ये दिल्ली से कोलकाता गया और वहां से बांग्लादेश जाना था। कोडीन बेस्ड जो कफ सिरप है इसे बांग्लादेश में भी बैन किया जा चुका है और ये एक इंटॉक्सिकेंट की तरह वर्क करता है। लिकर प्रोहिबिशन के बाद लोग इसका इस्तेमाल करने लगे हैं, वहां पे यंगस्टर्स मैसिव यूज करते हैं। इसकी जो बड़ी क्वांटिटी है उसे लोग रिक्रिएशनल पर्पज से यूज करते हैं, मतलब इसकी जो एक सीसी है उसमें 2 पैक जितना नशा होता है, इसीलिए बांग्लादेश में यंगस्टर्स इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। फेंसीडाइल को इंडिया से स्मगल किया जाता है। जो बॉटल है उसकी कॉस्ट इंडिया में 200 के आसपास होती है, लेकिन वहां जाने के बाद जब ये बिकती है तो 1000 रुपीज इंडियन रुपी की अगर आप बात करें तो लगभग इसकी कीमत हो जाती है। फेंसीडाइल की स्मगलिंग को रोकने के लिए बीएसएफ लगातार प्रयास करती है और कोशिश करती है कि इस प्रकार की स्मगलिंग को रोका जा सके। देखिए, फेंसीडाइल एकमात्र ऐसा नारकोटिक नहीं है जिसे इंडिया से स्मगल किया जाता है, और भी कई सारी दवाएं हैं जैसे कि याबला टैबलेट, इसका ओरिजिन म्यांमार में होता है और वहां से ये इंडिया में आती है। मेथेम्फेटामाइन ये एक कैफीन है जो इसमें पाया जाता है, इसे काफी सस्ता होता है, रेड या पिंक पिल्स के नाम से ये बिकता है, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करता है, दैट्स वाई इसका इस्तेमाल किया जाता है एक नारकोटिक की तरह। हम ये आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे जो कि परामर्श के बारे में है। परामर्श नाम से स्पष्ट हो रहा है कुछ गाइडेंस टाइप का होगा ना। Minister of state for culture and parliamentary affairs ने लॉन्च किया है एक करियर काउंसलिंग वर्कशॉप परामर्श 2022 स्टूडेंट्स के लिए। ये एक ऑनलाइन करियर काउंसलिंग वर्कशॉप रहा, इसे कंडक्ट किया गया एनआईसीएस के द्वारा। एनआईसीएस का फुल फॉर्म है national institute of career services. ये इंडस्ट्री एकेडमिया गैप को फुलफिल करता है। इंडस्ट्रीज की रिक्वायरमेंट कुछ और हैं, एकेडमिया कुछ और प्रोवाइड करवा रहा है। जॉब मिल नहीं पाती लोगों को। एक कहावत कही जाती है इंडिया में कि इंडिया में काम भी है और इंडिया में लोग भी हैं। समस्या यह है कि इंडिया में काम के लोग नहीं हैं। काम के लोगों का ना होना ये इंडस्ट्री एकेडमिया गैप की वजह से ही होता है। हमें जो पढ़ाया जाता है, जो सिखाया जाता है, वो इंडस्ट्रीज के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग नहीं होता। इसमें बदलाव की आवश्यकता है। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी इस दिशा में अच्छी तरीके से काम करने की कोशिश करती है। यहाँ पे ऑफलाइन और ऑनलाइन करियर काउंसलिंग की तैयारियां की जा रही हैं। National institute of career services यानी कि एनआईसीएस की बात करते हैं। 1964 में इसे बनाया गया था डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ एम्प्लॉयमेंट के द्वारा, जो कि ministry of labour and employment के तहत काम करते हैं। ऑब्जेक्टिव ये है कि नेशनल सेंटर की तरह ये वर्क करे जहां पर एम्प्लॉयबिलिटी को एनहेंस करने की कोशिश की जाए। ये ट्रेनिंग, रिसर्च और कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए काम करते हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अभी चार साल से कम उम्र के बच्चों के लिए जो हेलमेट मस्ट किया गया है उसके बारे में है। Union Ministry of Road Transport and Highways ने नोटिफाई किया है कि चार साल और उससे कम उम्र के बच्चे अगर वो टू व्हीलर पे ट्रेवल कर रहे हैं तो उन्हें हेलमेट पहनना जरूरी होगा। माता पिता की ये जिम्मेदारी होगी। नए रूल्स के अकॉर्डिंग ऐसे मोटर बाइक चलाने वाले लोग जिनके पास चार वर्ष से कम उम्र का बच्चा है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिक स्पीड से बाइक नहीं चला सकते। फर्दर हेलमेट के अलावा उन्हें एक सेफ्टी वेस्ट भी बच्चे को पहनाना होगा जो कि ड्राइवर से जुड़ा हो। वो हल्का होना चाहिए, ड्यूरेबल होना चाहिए और नायलॉन का बना होना चाहिए, जिसके पास 30 केजी तक के वेट को सहने की क्षमता हो। यह वेस्ट कुछ ऐसा होता है जिसे बच्चे को पहनाकर ड्राइवर खुद से जोड़ सकता है, जिसके बाद बच्चा गिरेगा नहीं बाइक से, चाहे जो भी हो जाए। जो चाइल्ड है वो इससे सिक्योर रहेगा। इसमें देखिए जो राइडर है वो सेफ्टी हार्नेस को खुद में पहन के और बच्चे को उससे जोड़ लेता है एक स्ट्रैप के माध्यम से। वही बात यहाँ पे बताई गई है जो आप इमेज में भी देख सकते हैं। इसे मोटर व्हीकल एक्ट में अमेंडमेंट करके इंक्लूड कर दिया गया है और विद इन ईयर ये रूल्स पब्लिक हो जाएंगे, जिसके बाद इनको भी फॉलो करना होगा जो भी बाइक राइडर्स हैं उन्हें। हमारा next article state investigating agency के बारे में है। आपने एनआईए का नाम सुना होगा, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो कि नेशनल लेवल पे काम करती है। जम्मू कश्मीर की सरकार ने अभी प्लान बना लिया है कि हम बनाएंगे स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जो कि एनआईए की तर्ज पे ही बनाई जाएगी। ये स्पेशलाइज्ड होंगे और एनआईए की तर्ज पर ही स्टेट में जो भी टेररिज्म के मामले हैं उन्हें हैंडल करेंगे। फर्दर ये नेशनल लेवल पे एनआईए और बाकी एजेंसीज के साथ कोऑर्डिनेट भी करेंगे। सीआईडी विंग के जो हेड होते हैं वो एक्स ऑफिशियो डायरेक्टर होंगे एसआईए के, यानी कि स्टेट इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के। एक्स ऑफिशियो का मतलब ये होता है कि जो भी सीआईडी विंग का हेड होगा वो ऑटोमेटिकली एसआईए का डायरेक्टर बन जाएगा। जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, आपकी माता के जो भाई हैं वो आपके एक्स ऑफिशियो मामा हैं, मतलब जो कोई भी आपकी माता जी का भाई होगा वो ऑटोमेटिकली आपका मामा हो जाएगा। बिल्कुल वैसे ही सीआईडी विंग के जो भी हेड होंगे वो ऑटोमेटिकली एसआईए के डायरेक्टर बन जाएंगे। जो ऑफिसर्स इंचार्ज होंगे जो भी पुलिस स्टेशन में हैं उन्हें मैंडेटरीली एसआईए को जानकारी देनी होगी जो भी पद पर आएंगे। अगर कोई भी मामला आता है टेररिज्म से रिलेटेड उनके पास तो उसकी जानकारी एसआईए को तत्काल प्रभाव से देना जरूरी होगा और उनके जो भी लिंकेजेस हैं उसके इन्वेस्टिगेशन का काम एसआईए देखेगी। एसआईए इंपावर्ड होगी सुओ मोटो एफआईआर रजिस्टर करने को लेकर। सुओ मोटो का मतलब होता है कोई कंप्लेन नहीं आई, स्वतः संज्ञान लेना, इसे ही सुओ मोटो कहा जाता है। ये एक्ट उन्हें इंपावर करता है कि वो एक्सप्लोजिव सब्सटेंस एक्ट ऑफ 1908 और अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट ऑफ 1967, इन दोनों के अंतर्गत जो भी मामले आते हैं उन्हें इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। हमारा next article water taxi services के बारे में है, जिसे अभी हाल ही में महाराष्ट्र में इनॉग्रेट किया गया है। ये मेनलैंड मुंबई को नवी मुंबई से कनेक्ट कर देगा। जो प्रोजेक्ट है इसे सागरमाला प्रोजेक्ट के अंतर्गत ही बनाया जा रहा है, जिसमें जो इसका खर्च है उसे सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट मिलकर वहन कर रहे हैं। तीन रूट्स हैं जो आपस में कनेक्ट हो रहे हैं, बेलापुर से फेरी वाफ, इसके अलावा बेलापुर से एलिफेंट एलिफेंटा केव्स और बेलापुर से जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट, इन तीनों ही लोकेशंस को कनेक्ट किया जा रहा है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल गुआंटानामो बे डिटेंशन कैंप के बारे में है। Guantanamo, exactly that is Guantanamo. Biden administration धीमे धीमे इस डिटेंशन कैंप को बंद कर रहा है। वो वहां के जो भी प्रिजनर्स हैं उन्हें छोड़ रहे हैं और हो सकता है इसे पूरी तरीके से बंद कर दिया जाए। गुआंटानामो बे डिटेंशन कैंप ये यूनाइटेड स्टेट्स का मिलिट्री प्रिजन रहा है जो कि गुआंटानामो में है। गुआंटानामो बे नेवल बेस जो रहा है वहीं पर। अब सबसे पहले तो ये मामला आता है कि लोकेशन कहाँ है इसकी। क्यूबा, क्यूबा को आपने मैप में मे भी देखा हो, ये अमेरिका है, ये सेंट्रल अमेरिकन रीजन है और यहां पर आपको दिख रहा होगा क्यूबा। क्यूबा का जो बिल्कुल सदर्न टिप है, इस बड़े मैप में देखिए, जो सदर्न टिप है यहां पर गुआंटानामो है और यहीं पर मिलिट्री बेस रहा अमेरिका का और उन्होंने यहीं पर इस डिटेंशन कैंप को बनाया था। इसके कई सारे और नाम हैं, गुआंटानामो, जीटीएमओ, गिटमो। क्यूबा के गुआंटानामो बे के पास में ये सिचुएटेड रहा है कैंप। अब इस डिटेंशन कैंप में वो डिटेन किसे करते थे, किसे पकड़ के ले जाया जाता था? आपने ये मूवी देखी है न्यूयॉर्क? इस मूवी में जॉन इब्राहिम का जो कैरेक्टर रहा उन्हें डिटेन किया जाता है वॉर ऑन टेरर के नाम पे। जब अमेरिका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर या ट्विन टावर्स पे जब अटैक होता है तो उसके बाद कई सारे लोगों को डिटेन किया जाता है on the basis of suspicion. बिना सबूत के भी लोगों को गिरफ्तार किया गया, टॉर्चर किया गया, बहुत लंबे समय तक उन्हें डिटेन करके ही रखा गया और उनमें से कितने सारे लोगों को बाद में बेगुनाह पाया गया और छोड़ दिया गया। लेकिन जो टॉर्चर किया गया that was extreme violation of human right और उसका कोई जवाब अमेरिका ने कभी किसी को भी नहीं दिया। तो ये जो डिटेन किया गया वॉर एंड टेरर के नाम पे कई सारे लोगों को, वो यहीं गुआंटानामो बे डिटेंशन कैंप में ही डिटेन किया जाता था, जिसके बारे में बहुत सारे लोगों को तो जानकारी भी नहीं थी। ऐसा कहा जाता है कि लगभग 780 लोगों को वहां डिटेन किया गया था जनवरी 2002 के बाद से, जब इस प्रिजन को खोला गया 11 सितंबर 2001 के अटैक के बाद। 731 लोगों को तो धीमे धीमे अलग अलग जेलों में ट्रांसफर कर दिया गया, लेकिन 39 वहां तब भी बने रहे। नौ तो कस्टडी में ही टॉर्चर से मर गए। जो कैंप था इसे US president George W Bush administration ने 2002 में बनाया था वॉर ऑन टेरर के नाम पे, कि जो अटैक किया गया है अमेरिका के ऊपर वो उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। यहां पर किसी भी व्यक्ति को इनडिफिनिट टाइम के लिए डिटेन कर लिया जाता था बिना किसी ट्रायल के और एक्सट्रीम टॉर्चर दिया जाता था। वो टॉर्चर अगर आपने न्यूयॉर्क मूवी देखी है तो देखा होगा किस लेवल का होता था। किसी भी तरीके से पीटना, साउंड से टॉर्चर करना, एक्सट्रीम कोल्ड में रखना, या फिर और भी बहुत बुरी तरीके होते थे उनके टॉर्चर करने के। और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसे major breach of human right की संज्ञा दी है।
So that was all about Guantanamo Bay detention camp. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हमास के बारे में है। ऑस्ट्रेलिया प्लान कर रहा है कि पैलेस्टीनियन इस्लामिक मूवमेंट हमास को एक टेरर ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर देगा और ऐसा करने वाला वो एक लेटेस्ट वेस्टर्न कंट्री बन जाएगा। अमेरिका वैसे वेस्टर्न रीजन में नहीं आता, अगर आप India के पर्सपेक्टिव से देखोगे सदर्न पार्ट में आता है, लेकिन आइडियोलॉजी की पॉलिटिकल सिस्टम ऐसा मैच करता है, दैट्स वाई उसे वेस्टर्न नेशन की कैटेगरी में डाल देते हैं। हमास एक पैलेस्टीनियन इस्लामिक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन है, स्पष्ट शब्दों में कहें तो एक मिलिट्री ग्रुप है। 1987 में बना और तब से ये लगातार प्रयास कर रहे हैं कि इसराइल को खत्म करके वहां पे पैलेस्टीन को वापस से स्टैब्लिश किया जाए। इसके लिए ये सुसाइड बॉम्बिंग और रॉकेट अटैक्स का सहारा लेते हैं। टारगेट वही है, ये गाजा से खुद को गवर्न करते हैं और पैलेस्टीन की जगह पे अगेन, सॉरी इसराइल की जगह पे अगेन पैलेस्टीन को स्टैब्लिश करने का इनका एम है। ये इसराइल है, ठीक है। ये जो पट्टी आप देख रहे हो इसे कहते हैं गाजा स्ट्रिप और यहीं से हमास ऑपरेट करता है। यहां पर देखिए कुछ आपके सामने पेयर्स हैं जिसमें एक कम्युनिटी के सामने देश का नाम दिया गया है, कुर्द बांग्लादेश, मधेशी नेपाल और रोहिंग्या म्यांमार। बताना सा कौन सा करेक्टली मैच्ड है। 2016 में ये प्रश्न आया था। इसका सही जवाब तो देखिए है सी, यानी कि 2 एंड 3, क्योंकि कुर्द का ओरिजिन ईरान का है, वैसे ये मिडिल ईस्ट के और भी देशों में पाए जाते हैं। हो सकता है आपके सामने ऐसा भी प्रश्न आ जाए जिसमें आपके सामने कोई तीन मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशंस हों या मिलिट्री मिलिटेंट ग्रुप्स हों और वो किस देश से बिलोंग करते हैं ऐसा आपसे पूछ लिया जाए। तो क्वेश्चन का नेचर समझिए, क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, नेचर रिपीट होता है। तो Previous year क्वेश्चन का फायदा ये होता है आपको क्वेश्चन का नेचर पता चल जाता है। Once you got the manner of question तो आपको आइडिया लग जाता है कि जब आप आर्टिकल पढ़ रहे हैं तो आपको किस बात पे फोकस करना है। अब आपको पता रखना है कि हाँ कौन सा ग्रुप कहां से बिलोंग करता है। हमास एक पैलेस्टीनियन ग्रुप है, ये आपको पता रहेगा, तो अगर ऐसा कोई प्रश्न आता है तो आप कर ले जाएंगे। So C is the correct answer. Reward project के बारे में है। Government of India, state government of Karnataka और उड़ीसा, इसके साथ ही साथ वर्ल्ड बैंक, इन्होंने साइन किया है 115 मिलियन डॉलर का एक रिवार्ड प्रोजेक्ट। क्या ऑब्जेक्टिव है इस प्रोजेक्ट का? इसका ऑब्जेक्टिव है rejuvenating watershed for agriculture resilience. Watershed का वाटरशेड का मतलब ये है कि जो पानी की व्यवस्था है उसे हमें बेटर करना है ताकि एग्रीकल्चर को हम रेजिलिएंट बना सकें, वो बेटर तरीके से एग्रीकल्चर को परफॉर्म कर सकें फार्मर्स। इसके लिए हम कुछ इनोवेटिव डेवलपमेंट प्रोग्राम लेकर आएंगे। तो वाटरशेड मैनेजमेंट का मतलब वाटर मैनेजमेंट से है, लाइक अगर हम कोई कनाल खोद रहे हैं किसी ऐसे एरिया से जहां पर पानी सरप्लस है, किसी ऐसे एरिया में जहां पर पानी की कमी है, तो आप उसे वाटरशेड मैनेजमेंट बोल सकते हैं। यहां पर देखिए नेशनल स्टेट इंस्टीट्यूशंस अडॉप्ट करेंगे इंप्रूव्ड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, कुछ ऐसे तरीके जिनके माध्यम से हम कम पानी में ज्यादा फसल उगा सकें, जिससे फार्मर्स रेजिलिएंट कर सके खुद को क्लाइमेट चेंज को लेकर और उसका प्रभाव उनके ऊपर कम से कम पड़े।
वो अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सके और अपनी इनकम को भी इन्हेंस कर सकें। जो प्रोजेक्ट है ये उड़ीसा और कर्नाटका के साथ शुरू होगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कमिटेड है 26 मिलियन हेक्टेयर लैंड को 2030 तक जो डिग्रेडेड है, जहां पर खेती नहीं की जा सकती अच्छे से, उसे रिस्टोर करने को लेकर। फर्दर 2030 तक फार्मर्स की इनकम को डबल करने का भी टारगेट है। इससे रेन फेड एरियाज में लाइवलीहुड की अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी, जहां पर पानी की कमी की वजह से फसलें नहीं हो पाती, और जो फूड सिस्टम है वो ज़्यादा रेजिलिएंट होगा, मतलब क्लाइमेट चेंज को ज़्यादा सहने की क्षमता रखेगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल व्यंजन द्वादशी के बारे में है। ये उड़ीसा में अभी ऑब्जर्व किया गया, जिसके माध्यम से फूड सिक्योरिटी को प्रमोट करके या उस तरीके का एक सिंबोलिज्म क्रिएट किया जाता है थ्रू दिस फेस्टिवल। जो व्यंजन, व्यंजन का मतलब होता है ना अच्छे अच्छे खाने पीने की चीजें, व्यंजन। तो ये फेस्टिवल उड़ीसा का जो टेम्पल टाउन है पूरी वहां पे सेलिब्रेट किया जाता है। यहाँ पे कई सारे वैरायटी के भोजन बनाए जाते हैं जिन्हें आप व्यंजन कह सकते हैं। लगभग 701 डिशेस तैयार की जाती हैं। जो बारहवां दिन होता है द्वादशी का, शुक्ल पक्ष में, मार्गशीर्ष के महीने में, जो मिड दिसंबर से मिड जनवरी के बीच का समय होता है। जो फेस्टिवल होता है वो महाभारत के एक एपिसोड को संज्ञान में लेकर सेलिब्रेट किया जाता है, जहां पर भगवान कृष्ण जब कई सारे डेमन से लड़ते हुए काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं तो उनकी माँ को लगता है कि उनके बेटे को ये कमज़ोरी इस वजह से है क्योंकि उसे न्यूट्रिशनल फूड नहीं मिल रहा, अच्छा खाना नहीं मिल रहा। तो वो भगवान श्री कृष्ण के लिए खूब सारे अच्छे अच्छे व्यंजन तैयार करती हैं ताकि वो और अच्छे हेल्दी हो जाएं। उसी चीज़ को याद करते हुए उसके बाद वो उस भोजन को भगवान श्री कृष्ण को और उनके मित्रों को खिलाती भी हैं। तो उसी चीज़ को कमेमोरेट करते हुए ये व्यंजन द्वादशी, जो द्वादशी है उसे ऑब्जर्व किया जाता है। वो आयुष स्टार्टअप चैलेंज के बारे में है। ये काइंड ऑफ चैलेंज है जिसमें कई सारे स्टेक होल्डर्स को इन्वाइट किया जाएगा, यहाँ पर स्पेसिफिकली स्टार्टअप्स को, कि आप आइए और कुछ इनोवेटिव निकाल के लेकर आइए। यहाँ पे आयुष का क्या फुल फॉर्म है? आयुष का फुल फॉर्म है आयुर्वेद, योगा, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्धा और होम्योपैथी। ये मिलकर बनाते हैं Ayush. All India Institute of Ayurveda यानी कि ए आई आई ए ने स्टार्टअप इंडिया के साथ एसोसिएशन करके इसे लॉन्च किया। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि जो स्टार्टअप्स हैं और जो इंडिविजुअल्स हैं, जो आयुर्वेद या जो अल्टरनेट हीलिंग मैकेनिज्म्स हैं, उनमें कुछ इनोवेशन कर सकते हैं, उन्हें इनकरेज किया जाए कि आइए चैलेंज लीजिए और कुछ बढ़िया करके दिखाइए। जो लोग जीतेंगे उन्हें ना केवल पैसे दिए जाएंगे यानी कि कैश प्राइज, बल्कि उन्हें इंक्यूबेशन सपोर्ट भी दिया जाएगा। इंक्यूबेशन का क्या मतलब होता है? इंक्यूबेशन का मतलब होता है किसी को वो सभी परिस्थितियां देना जिसमें वो ग्रो कर सके। जैसे कि मुर्गी अंडे को इंक्यूबेट करती है, वैसे कई सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं, गवर्नमेंट एंटिटीज होती हैं जो स्टार्टअप्स को इंक्यूबेट करते हैं, मतलब उन्हें वो कंडीशंस देते हैं कि वो ग्रो कर पाएं। इसमें जो कैश प्राइस है वो 1 लाख रुपए का है और जो सेकंड नंबर पे होंगे उन्हें 50,000 रुपए का कैश प्राइस दिया जाएगा जो रनर अप होंगे। कैटेगरी देखिए तीन यहाँ पे बताई गई है, Ayush food innovation, Ayush bio instrumentation, किसी ने कुछ हार्डवेयर सोल्यूशन निकाला है उसके फील्ड में, या फिर आईटी सोल्यूशन, कोई सॉफ्टवेयर सोल्यूशन निकाला है, तो तीनों ही कैटेगरी के इनोवेशन इसमें हिस्सा ले सकते हैं।
आयुष मार्केट का स्टेटस क्या है वर्तमान में भारत का, ये इसे एनालाइज करते हैं। आयुष सेक्टर 2014 से 20 के बीच में 17% तक बढ़ा है। प्रेजेंट की गवर्नमेंट ने नो डाउट आयुष के पूरे सेक्टर पे थोड़ा सा ज्यादा ध्यान दिया है और अभी ये जो मार्केट है वो 18.1 बिलियन यूएस डॉलर का हो चुका है। ग्लोबल शेयर के मामले में इंडिया दुनिया के अन्य देशों से बेटर ग्रो कर रहा है और ग्लोबल मार्केट शेयर को 2.8% कवर करता है। जो प्रोजेक्शन है वो ये है कि आयुष का मार्केट अगले 5 सालों में वर्तमान की स्थिति से 50% तक अधिक बढ़ जाएगा। उम्मीद हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कुकी ट्राइब के बारे में है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अश्योर किया है सभी कुकी मिलिटेंट ग्रुप्स को कि वो उनके साथ बातचीत करेंगे और अगले 5 सालों में उनके सभी इश्यूज रिजॉल्व कर दिए जाएंगे। बात करते हैं कुकी ट्राइब के लोगों के बारे में। ये एक एथनिक ग्रुप है जो आपको मिजो हिल्स में मिलेगा, जिसे पहले लुशाई हिल कहा जाता था। ये हिल्स मिजोरम में नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में लोकेटेड है। जो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया है उसमें ये ट्राइब आपको लगभग हर राज्य में मिल जाएगी, एक को छोड़ के। कौन सी? अरुणाचल प्रदेश। ये ट्राइब आपको सिर्फ यहीं नहीं मिलेगी, बाकी लगभग हर जगह मिल जाएगी। कुकी राइजिंग 1917 से 1919 के बीच में देखा गया, जहां पर कुकी ट्राइब के लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ मोर्चा संभाला और वर्ल्ड वॉर 2 के समय पे भी इन्होंने उनके साथ कन्फ्रंट किया था। कुकी ट्राइब के लोगों को ऐसा लगता है कि चूंकि उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जबरदस्त लड़ाई लड़ी और कभी भी उनके सामने घुटने नहीं टेके, लेकिन देश के आजाद होने के बाद उन्हें वो एक्नॉलेजमेंट नहीं मिला जो उन्हें मिलना चाहिए था। And that is the reason कि उन्हें ऐसा लगता है कि एक सेपरेट एंटिटी के तौर पे उन्हें ज्यादा जगह मिलेगी और वो कुकी लैंड की बात करते हैं, सेसेशन की बात करते हैं, जिसको लेकर अक्सर भारत सरकार के साथ उनके विवाद रहते हैं, लेकिन सरकार उनके कंसर्न्स को रिड्रेस करने को लेकर प्रतिबद्ध है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल देवका पचामी माइंस के बारे में है। वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर ने अभी ये कहा कि देवका पचामी माइंस में जो भी ट्राइबल कम्युनिटीज अपनी जमीन खो रहे हैं उनके लिए जो कंपनसेशन दिया जाएगा हम उसका मॉनेटरी पैकेज बढ़ा रहे हैं। इस बात को लेकर वहां के लोकल्स काफी लंबे समय से कंसर्न रेज कर रहे थे। अच्छी बात है कि उनके लिए कुछ सोचा गया। देवका पचामी देवानगंज हरिशिंगा कोल ब्लॉक, ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा कोल ब्लॉक है, एशिया का सबसे बड़ा कोल ब्लॉक है एंड ऑब्वियसली इस लिहाज से ये इंडिया का भी सबसे बड़ा कोल ब्लॉक बन जाएगा, जो कि वेस्ट बंगाल में सिचुएटेड है। ये ब्लॉक एक थिक कोल सीम में ट्रैप्ड है, जहां पर हमें रॉक्स की एक मोटी लेयर मिलती है। इसकी इकोनॉमिक वैल्यू बहुत ज्यादा है, लेकिन रॉक की ये जो लेयर है ये इस माइनिंग को टफ भी बना देती है, क्योंकि रॉक को हटाकर उसके बाद कोल को निकालना होगा। इसके लिए हमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट और टेक्नोलॉजी दोनों की जरूरत पड़ेगी। 1198 मिलियन टन कोल होने की संभावना है और 1400 मिलियन टन बेसाल्ट की रॉक्स यहां पर हमें मिल सकती हैं। तो इकोनॉमिक वैल्यू के साथ साथ ये माइनिंग काफी मुश्किल होने वाली है, लेकिन इससे 1 लाख लोगों के रोजगार की संभावना भी बनती है।
आती है ऑम्बड्समैन की, जो इंडियन रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर है गिरिराज सिंह, उन्होंने एक नया ऐप शुरू किया Ombudsman app, ombudsperson app basically, ताकि जो नरेगा है उसकी जानकारी के लिए। अब ऑम्बड्समैन असल में स्वीडिश वर्ड ऑम्बड्समैन से बना है, जहां पर उसका मतलब होता है कि एक रिप्रेजेंटेटिव। अगर हिंदी में आमतौर पर बताऊं, जो लो, लोकपाल आपने सुना होगा, वही लोकपाल ही ऑम्बड्समैन होता है, जिसका काम क्या होता है, ये देखना कि भाई शिकायत कोई आई है तो क्या ठीक से काम हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो उन शिकायतों को इन्वेस्टिगेट करने के लिए ऑम्बड्समैन नियुक्त किया जाता है, जिसे लोकपाल नियुक्त किया जाता है। तो ऑम्बड्समैन नियुक्त किया, एक ऐप बनाई गई है फॉर नरेगा। और ये जो खास बात है, ये इन्वेस्टिगेशन प्राइवेट लोग भी कर सकते हैं, वो भी रख सकते हैं, गवर्नमेंट को तो रखना ही चाहिए क्योंकि वो अकाउंटेबल है लोगों के प्रति। तो ये ऐप जो है, ये जो भी मनरेगा में अगर कोई ढिलाई हो रही है उस पर ध्यान रखेगी। अभी जो सिस्टम है उसमें फिजिकल फॉर्म में कंप्लेन लिखनी होती थी या कंप्लेन के डिस्पोजेबल फिजिकल फॉर्म में होता था। अब कंप्लेन ताकि डिजिटली हो पाए, ईजिली हो पाए, उसके लिए ऑम्बड्समैन ऐप बनाया गया फॉर नरेगा। अब यहाँ पॉइंट ये है कि अक्सर आपको लगेगा नरेगा के लिए ऑम्बड्समैन क्या बनेगा, अब तो स्टेट सिटी सेंटर के लिए बनता है, तो वो कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि भाई ऑम्बड्समैन नरेगा के लिए भी लॉन्च किया गया, स्पेसिफिकली एक ऐप लॉन्च करी गई है जिसके तहत पता लग सके कि भाई क्या कहानी है और उसके खिलाफ जो भी कंप्लेंट पे इन्वेस्टिगेशन होना होगा वो हो पाएगा। तो इससे एक बेहतर तरीके से ऑम्बड्समैन जो है वो काम भी कर पाएंगे अपनी ड्यूटी को, और बेहतर तरीके से जो कंप्लेन है उन तक पहुंच पाएगी। ये बात हो गई ऑम्बड्समैन ऐप की जो नरेगा के लिए बनाई गई है, ठीक है। बात है कोर्बेवैक्स वैक्सीन की। कोर्बेवैक्स वैक्सीन असल में हाल ही में उसको इमरजेंसी ऑथराइजेशन दी है डीजीसीआई ने। तो वैक्सीन को कौन ऑथराइज कर रहा था कोवैक्सीन की, या कोई भी वैक्सीन जो अगर कोविड के लिए थी तो उसको कौन ऑथराइज कर रहा था? DGCI, drugs controller general of India. इन्होंने कॉर्बेवैक्स को दी है मंजूरी, जो कि 12 से 18 साल के बच्चों को दी जाएगी। इसको मैन्युफैक्चर कौन कर रहा है इस वैक्सीन को? बायोलॉजिकल ई लिमिटेड, बीई, जो हैदराबाद की कंपनी है। इसके बाद ये इंडिया का पहला indigenously developed receptor binding domain protein sub unit vaccine होगी। क्या? Receptor binding domain, R B D, R B D protein sub unit vaccine. अब क्या होती है आरबीडी प्रोटीन वैक्सीन? तो ये जो आपकी आरबीडी वैक्सीन होगी ये अलग इसलिए है कि इसके साथ होता यह है कि एक, जैसे मान लीजिए कोविड के लिए वैक्सीन दी जा रही है, तो कोविड पैथोजन जो वायरस है उसका एक पैथोजन जो कि बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, यानी जो बिल्कुल भी निष्क्रिय है, जो कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, उसको लिया जाएगा और बॉडी तक पहुंचाया जाएगा, ये देख के कि वो बॉडी में इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर सके। सिर्फ इतना ही वो काम आएगा कि भाई वो कि वो पैथोजन ले जाके आपके अंदर जो इम्यूनिटी है आपकी वो दिखते पहचान जाए, अच्छा ये इम्यूनिटी हमें डेवलप करनी है इसके लिए। तो असल में जब वो वायरस आपको अटैक करे तो पहले से आपकी बॉडी तैयार हो उसके प्रति अपना इम्यूनिटी डेवलप करने के लिए। इसमें और बाकी वैक्सीन में फ़र्क ये होता है कि ये जो हमने बोला ना आरबीडी रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन जो हो, ये असल में कोविड कोविड नाइन का ही एक प्रोटीन का एक सैंपल लेगा, एक पैथोजन लेगा, जो कि पहले से बिल्कुल बेकार सा है, लेकिन इतना है कि वो अगर आपकी बॉडी में आया तो बॉडी इम्यून सिस्टम बना सके, तो वो आपके बॉडी पर नुकसान होने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि बच्चों को दी जा रही है तो इसलिए ज़्यादा सेफ है, ज़्यादा बेहतर है। हेपेटाइटिस बी में अभी तक जो है वही यही सिस्टम यूज़ होता है, रिसेप्टर बाइंडिंग डोमेन वाला आरबीडी सिस्टम यूज़ किया जाता है। बाकी जो अभी हमने देखा एमआरएनए वाले वैक्सीन भी थे जो डिटेल में डिस्कस पहले हो चुके हैं। तो ये थर्ड वैक्सीन है जो इंडिया में डीजीसीआई ने अप्रूव की है, किन के लिए? बच्चों के लिए। इससे पहले दो और कोवैक्सीन और जाइडस का जाइकोविड ऑलरेडी अभी तक अप्रूव हो चुका है, लेकिन अभी जो बच्चों को दिया जा रहा है उन्हें सिर्फ कोवैक्सीन की ही वैक्सीन दी जा रही है। जाइडस का जो है जाइकोव अभी शुरू नहीं हुआ। इसके अलावा ये तीसरी वैक्सीन है विच इज कॉर्बेवैक्स। किस टेक्नोलॉजी का यूज़ कर रही है, कौन सा सिस्टम यूज़ कर रही है? It is receptor binding domain RBD, और ये पहली वैसी वैक्सीन है। ठीक है, ये बातें हो गई। तो
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चेरनोबिल डिजास्टर के बारे में है। यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध छिड़ा हुआ है। वेस्टर्न ब्लॉक लगभग पीछे हट गया है और सैंक्शंस पर उतर आया है। उन्होंने यूक्रेन को आगे कर दिया है और यूक्रेन अब एक वॉर फेस कर रहा है। इस वॉर के पार्ट के रूप में जो रशियन फोर्सेस हैं वो लगातार यूक्रेन में एडवांस कर रही हैं और इसी एडवांसमेंट के दौर में जो फियर्स बैटल चल रही है यूक्रेन और रशिया के बीच में, रशियन ट्रूप्स ने चेरनोबिल न्यूक्लियर प्लांट को कैप्चर कर लिया है जो कि नदर्न यूक्रेन में लोकेटेड है। मैप में देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ये है यूक्रेन, ये पूरा रशिया का एरिया है, ये वो हिस्सा है जिसे उन्होंने अभी हाल ही में इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया और इसे सोर्स बनाया अपने अटैक का। यहां पर है कैपिटल कीव यूक्रेन की और यहां से लगभग 100 किलोमीटर की डिस्टेंस होगी चेरनोबिल की, जो कि बेलारूस के बॉर्डर के पास में है। अभी इस हिस्से तक आ चुकी है रशियन आर्मी और इस चेरनोबिल के प्लांट को वो कैप्चर कर चुके हैं। फर्दर उनका जो एडवांसमेंट है वो तो चल ही रहा है। इन बिटवीन चेरनोबिल डिजास्टर भी न्यूज में आया। चेरनोबिल न्यूक्लियर डिजास्टर, ये जो साइट है, ये चेरनोबिल जो सिटी है उससे 16 किलोमीटर की दूरी पर लोकेटेड है। बेसिकली उस समय यूएसएसआर हुआ करता था, यूक्रेन यूएसएसआर का ही हिस्सा था। उनका प्लान था एक ऐसी सिटी को डेवलप करना जो बहुत ही ज्यादा एडवांस हो और उसे एनर्जी मिले एक न्यूक्लियर पावर प्लांट से। तो उसी एडवांस सिटी के डेवलपमेंट के पार्ट के रूप में चेरनोबिल में ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाया गया था इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई के लिए, जो कि यूक्रेन की कैपिटल कीव से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। 1986 में इस पूरे न्यूक्लियर पावर प्लांट ने एक डिजास्टर दिया दुनिया को, जो कि अभी तक का वर्स्ट न्यूक्लियर डिजास्टर है। चेरनोबिल डिजास्टर एक्सीडेंट, या आप इसे एक्सीडेंट कह लीजिए, डिजास्टर कह लीजिए, वो 1986 में होता है, जो कि फ्लॉड रिएक्टर डिजाइन की वजह से था। जो रिएक्टर का डिजाइन था वो बहुत वेल प्रूफ नहीं था।
जो पर्सनल्स थे वो बहुत ही इनएडिक्वेटली ट्रेंड थे। जिस व्यक्ति को जिम्मेदारी दी गई थी इसे ऑपरेट करने की, उन इंडिविजुअल की उम्र महज 26 साल थी जो इसे लीड कर रहे थे एक सेफ्टी टेस्ट को। सेफ्टी टेस्ट के माध्यम से यह पता करने की कोशिश की जा रही थी कि क्या ये न्यूक्लियर पावर प्लांट बढ़िया काम कर रहा है, लेकिन ये सेफ्टी टेस्ट पूरी तरीके से फेल साबित हुआ और उसके बाद एक्सप्लोजन स्टार्ट हो गया। इस एक्सप्लोजन के होते ही जो रेडिएशन था वो आसपास के एरिया में फैल गया। लगभग 84 लाख लोग, 8.4 मिलियन लोग इस रेडिएशन की चपेट में आए। ये चपेट, ये जो रेडिएशन था वो 400 गुना ज्यादा फियर्स था जापान के हिरोशिमा में जो एटॉम बॉम्ब फेंका गया था उसकी तुलना में। इस रेडिएशन ने आसपास के बेलारूस को भी प्रभावित किया, रशिया के साथ साथ यूरोप के अन्य हिस्से भी इस रेडिएशन की चपेट में आए। हम, हमारा next article Aegis Graham Bell award के बारे में है। Centre for development of telematics, जो कि एक premier telecom research and development centre है, ये टेलीकॉम के फील्ड में रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम करते हैं। उन्हें अभी 3 अवार्ड्स मिले हैं। ये किस फील्ड में मिले हैं अभी हम देखेंगे। ये twelfth annual Aegis Graham Bell award था। ये ट्रिब्यूट है अलेक्जेंडर ग्राहम बेल को, जिन्होंने पहली बार टेलीफोन का आविष्कार किया। टेलीफोनी में या टेलीफोनी के फादर माने जाते हैं, बहुत ही ग्रेट इनोवेटर रहे। Aegis school of business, data science and cyber security ने इनिशिएट किया इस अवार्ड को ताकि जो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन है इनोवेटर्स का बेसिकली टेलीफोनी के फील्ड में उसमें अवार्ड किया जा सके, उसको बढ़ावा दिया जा सके। जो अवार्ड है, अवार्ड है उसे India में ministry of electronics and information tech, skill India और नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर सपोर्ट करते हैं। सी डॉट को यह अवार्ड किस लिए मिला? 3 अवार्ड मिले हैं। पहला अवार्ड उनको मिला है indigenous early warning platform for disaster management and preparedness के लिए। इन्होंने एक प्रकार का अर्ली वार्निंग सिस्टम डेवलप किया है जिससे ये लोकेशन भेज सकते हैं किसी भी डिजास्टर का, वो भी वर्नाकुलर लैंग्वेज में, लोकल लैंग्वेज में, साइक्लोन, फ्लड, पैंडेमिक, ताकि लोग आसानी से इसके बारे में अवेयर हो जाएं। दूसरा सी डॉट संवाद, ये एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म है जिससे सिक्योर्ड मैसेजिंग और कॉलिंग की जा सकती है, तो इसके लिए भी इन्हें यह अवार्ड दिया गया। और तीसरा रहा C dot quarantine alert system. अगर किसी व्यक्ति को कोविड के लिए क्वारंटीन किया गया है तो एक काइंड ऑफ जियो फेंसिंग की जा सकती है, उसे जैसे वो ब्रीच करेगा अलर्ट आ जाएगा। सी डॉट की बात करते हैं, 1984 में स्टैब्लिश किया गया, autonomous telecom research and development centre है। ये टेलीकॉम सेक्टर के फील्ड में रिसर्चेस को बढ़ावा देते हैं। Society की तरह रजिस्टर्ड है सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के तहत। ये पब्लिक फंडेड रिसर्च इंस्टीट्यूट है, सरकार इसके लिए पैसा देती है। ये department of scientific and industrial research के साथ एसोसिएटेड भी है।
आइए अब बात करते हैं ऑपरेशन सर्द हवा के बारे में। देखिए, सर्दियों में बीएसएफ जो आपका राजस्थान बॉर्डर है उसके आसपास ये ऑपरेशन चलाती है ताकि हम रिड्यूस कर सके भारत के अंदर इन्फिल्ट्रेशन को। अब आमूमन क्या होता है, सर्दियों में बहुत सी धुंध आ जाती है, फॉग आ जाती है, जिसका फायदा उठाकर पाकिस्तान से कुछ लोग India में घुसने की कोशिश करते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे बीएसएफ अपनी सिक्योरिटी को और दुरुस्त करने के लिए ये ऑपरेशन चलाती है। अब ऐसा नहीं है कि ये ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में ही चलता है, समर के टाइम पे यानी गर्मियों के टाइम पे ऑपरेशन गर्म हवा भी चलाई जाती है। तो यही कुछ जानना इंपॉर्टेंट था आपको इस ऑपरेशन के बारे में। आइए कुछ जान लेते हैं बीएसएफ के बारे में भी। देखिए, आपकी जो बीएसएफ है ये सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के अंडर आती है, जिसे आपकी यूनियन गवर्नमेंट संभालती है। यहाँ पे इसे 1965 में बनाया गया था और ये India पाकिस्तान और India बांग्लादेश बॉर्डर को प्रोटेक्ट करती है। उसके अलावा जहाँ पे भी नक्सल मूवमेंट देखने को मिलती है तो वहाँ पे भी बीएसएफ को डिप्लॉय किया जा सकता है। आइए अब बात करते हैं ऑपरेशन सर्द हवा के बारे में। देखिए, सर्दियों में बीएसएफ जो आपका राजस्थान बॉर्डर है उसके आसपास ये ऑपरेशन चलाती है ताकि हम रिड्यूस कर सके भारत के अंदर इन्फिल्ट्रेशन को। अब आमूमन क्या होता है, सर्दियों में बहुत सी धुंध आ जाती है, फॉग आ जाती है, जिसका फायदा उठाकर पाकिस्तान से कुछ लोग India में घुसने की कोशिश करते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे बीएसएफ अपनी सिक्योरिटी को और दुरुस्त करने के लिए ये ऑपरेशन चलाती है। अब ऐसा नहीं है कि ये ऑपरेशन सिर्फ और सिर्फ सर्दियों में ही चलता है, समर के टाइम पे यानी गर्मियों के टाइम पे ऑपरेशन गर्म हवा भी चलाई जाती है। तो यही कुछ जानना इंपॉर्टेंट था आपको इस ऑपरेशन के बारे में। आइए कुछ जान लेते हैं बीएसएफ के बारे में भी। देखिए, आपकी जो बीएसएफ है ये सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स के अंडर आती है, जिसे आपकी यूनियन गवर्नमेंट संभालती है। यहाँ पे इसे 1965 में बनाया गया था और ये India पाकिस्तान और India बांग्लादेश बॉर्डर को प्रोटेक्ट करती है। उसके अलावा जहाँ पे भी नक्सल मूवमेंट देखने को मिलती है तो वहाँ पे भी बीएसएफ को डिप्लॉय किया जा सकता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.